कुछ दिनों पहले मैं इंस्टाग्राम पे स्क्रॉल कर रही थी क्योंकि मेरी ज़िंदगी में कुछ और करने के लिए है नहीं, तो मेरी नज़र से ना एक वीडियो गुजरी जिसमें behroz sabzwari ख़वातीन की ड्रेसिंग पर कमेंट्स दे रहे थे कि औरतों को कपड़े कैसे पहनने चाहिए और कैसे नहीं पहनने चाहिए। औरतों के कपड़े वो टॉपिक है जिस पर हर किसी के पास कहने को बहुत कुछ है। कोई औरत को बुरके में कवर्ड देखना चाहता है, कोई अबाया पहनने को ऑपरेशन कहता है।
कुछ खवातीन ऐसे कपड़े पहनती हैं जो कि मुनासिब नहीं है, सी थ्रू भी और टाइट, पता है गलत है।
मैंने ये सुना तो सोचा सही तो कह रहे हैं अंकल, इसमें गलत बात क्या है जो सबके कमर के नीचे वाले एरिया में आग लग गई है। ये तो इनफैक्ट हदीस है कि जहन्नुमी औरतों में वो औरतें भी शामिल होंगी जिन्होंने लिबास तो पहना हुआ होगा लेकिन जिस्म उनके नजर आते होंगे। बात तो अंकल ने सही की है, लेकिन फिर होस्ट ने कहा कि बाइक पे पीछे बैठी होती हैं औरतें और लड़के उसको देखते हैं और अगर बारिश हो जाए तो फिर क्या कुछ नजर नहीं आता। इस बात की यहाँ पे क्या तुक बनती थी ये मुझे समझ में नहीं आई।
जो खवातीन बाइक पे बैठती है ना और क्या क्या नजर आता है यार, अल्लामान अल हफीज, अगर बारिश हो जाए, ओए होए।
अब देखो पाकिस्तान का हर इंसान करोड़पति नहीं है कि वो गाड़ियों में घूमे। कुछ औरतें अपने गरीब शौहर की गुर्बत को यूं ही एक्सेप्ट करती हैं कि बाइक पर पूरी जिंदगी गुजार देती हैं। और भाई मेरे, अगर औरत बेडशीट भी लपेट के बाहर निकले और बारिश हो जाए तो बेडशीट भी चिपकेगी उसके साथ। बारिश तो औरतों के इख्तियार में नहीं है ना, लेकिन हाँ जहाँ पर औरतों को कवर्ड होके बाहर निकलने का जोर दिया जा रहा है ना, उतना ही अगर अपनी आंखें कंट्रोल में रखी जाए तो अल्लाह की कसम नजर ही नहीं आएगा कि आगे चलती हुई औरत ने सी थ्रू पहना हुआ या टाइट पहना हुआ, क्योंकि आपकी नजरें तो जमीन पर है। कैसा आइडिया है ना, अमेजिंग। अभी ये सब कुछ डिस्कस हो ही रहा था कि अचानक से Behroze Uncle की एक वीडियो देखी मैंने जिसमें वो अपनी इस्लामी बहनों के साथ जो कि खुले खुले कपड़े पहनी हुई थी, स्किन शो नहीं कर रही थी, वो उनको बैठ के दर्स दे रहे थे कि बहनों आइंदा से बुरका करके आना। देखो यार ये बुलशिट ठीक नहीं है। यहाँ तो अंकल भी उन्हीं लोगों में से हैं जिनको बस ज्ञान देना है और सबके सामने बहुत अच्छा और बहुत नेक बनना है, और इनकी अपनी जिंदगी उस ज्ञान के बिल्कुल ही उल्टी है। यहाँ तो अंकल ने जो कपड़ों की बात की थी वो सिर्फ गरीब आवाम के लिए थी, क्योंकि अमीर सेलिब्रिटीज को स्किन शो करने का पैदाइशी हक होता है। तो जो गरीब औरत बाहर निकल रही है ना वो उसके लिए सारे लॉज हैं, पर हमारे हम हम सेलिब्रिटीज है, हमारे लिए कुछ भी नहीं है। तो जो काम आप खुद ना करो, जो काम आप अपने घर की औरतों से ना करवा सको, तो फिर उस लेक्चर को तय करके ना अपनी जेब में रख लिया करो, बेस्ट है। इसके अलावा हाँ एक और फड्डा चल रहा है ना आजकल, feroze khan ने कसम खाई हुई है कि कोई सीधी हरकत नहीं करनी, सीधी बात नहीं करनी, कोई अकल की बात समझाए तो उसको पाँव के नीचे रख के मसल देना है, क्योंकि दुनिया की सारी अकल अल्लाह ताला ने इसी बंदे के दिमाग में डाल दी है। इस बात को मैं पहले ही रोती हूँ कि पाकिस्तानी ड्रामों में जब भी दिखाते हैं कि कोई ड्राइविंग कर रहा है तो उसको सीट बेल्ट नहीं पहनाई दिखाई जाती। ये देख के ना मुझे शदीद घबराहट होती है कि यार तुम लोग सीट बेल्ट क्यों नहीं दिखाते। feroze भाई की शायद कोई पुरानी वीडियो है जिसमें वो अपने टिड्डे को अपनी गोद में बिठा के ड्राइव कर रहा है। इस पर वसीम अकरम की जो बीवी shaneira है ना, उसने उसको अकल देने की कोशिश की कि भाई ये खतरनाक है, बच्चे को वहां ना बिठाओ, खुदा ना खास्ता मिस हैंडलिंग होगी तो बच्चा सबसे पहले अल्लाह को प्यारा होगा। लेकिन feroze तो feroze है, उस पर किसी की बात सुनना मानना बिल्कुल हराम है। उसने बेसिकली ये जवाब दिया कि मेरा बच्चा मेरी मर्जी, तू चुप रह। जिंदगी के इस पॉइंट पर जब मियाँ बीवी की आपस में कोर्ट में जा जाके लड़ाइयाँ हो रही हैं, ये दिखाना और ये कहना कि मैं अपने बच्चे को अगर गोद में बिठा के ड्राइविंग कर रहा हूँ तो ठीक कर रहा हूँ, really shows how responsible father you are. और नहीं, यहाँ पे कोई किसी को जज नहीं कर रहा। यहाँ पे feroze khan के फैंस आके बोलेंगे why are you judging him, no one is judging him. गलत को गलत कहना जजमेंट नहीं होती। और इसके देखा देखी इमरान अशरफ ने भी अपने बेटे को गोद में बिठा के फ्रंट सीट पे बगैर सीट बेल्ट के वीडियो डाली है कि भाई मैं तेरे साथ हूँ। This is just dumb. Of course Feroze Khan के फैंस यूं एक्ट कर रहे हैं कि जैसे feroze ने पुट्ठा जवाब दे के बहुत सवाब का काम किया है। यार सही है सही है, करो ब्लाइंडली सपोर्ट, सही को भी सपोर्ट करो, गलत को भी सपोर्ट करो। वीडियो पुरानी है ठीक है, feroze khan एटलीस्ट अपनी इस हरकत को गलत मानता या खामोश रहता, उसको जस्टिफाई क्यों करना। ये भी कहने इसके फैंस के पाकिस्तान में सब लोग बच्चों को आगे बिठाते हैं तो feroze को ही खाली क्यों निशाना बनाया जा रहा है। तो मुझे ये बताओ कि पाकिस्तान की अगर सारी अवाम चोर बन जाए तो क्या चोरी को जस्टिफाई करना शुरू हो जाएंगे हम? नहीं। जो आम लोग ऐसा करते हैं वो भी गलत है, जो इसने किया वो भी गलत है। ये सेलिब्रिटी है, इसका इन्फ्लुएंस है लोगों पे, ये आम बंदा नहीं है। He needs to understand this. कल को इनफैक्ट ये सारे फैंस अपनी औलादों को भी गोद में बिठा के स्पीडिंग करेंगे और फिर अल्लाह ही हाफिज है उनके टिड्डों का और उनका अपना भी। इन्फ्लुएंस वैसे इसी को कहते हैं। <laughs> पर मुझे क्या, मैं तो feroze khan हूँ, सारे लोग तो मेरी जूती के नीचे हैं, मैं तो हीरो आता हूँ, मैं सबसे ज्यादा अक्लमंद हूँ। वल्लाह इट्स रियली फ्रस्ट्रेटिंग। लेकिन इस सारी फ्रस्ट्रेशन में ना एक खुशी की खबर भी सुनने को मिली है कि dania shah को अथॉरिटीज ने पकड़ के ना रिमांड में ले ली है महरूम आमिर लियाकत की वीडियो लीक करने पे। खबर अच्छी है, लेकिन ये सब कुछ अब क्यों हो रहा है, इतने महीनों बाद क्यों, अब क्यों होश आई अथॉरिटीज को जब मामला ठंडा हो गया था तब क्यों नहीं फौरन पकड़ा ताकि डैमेज को वहीं पे रोका जा सकता। अब जाने वाला चला गया तो अब ये सब कुछ करने का क्या फायदा है। अब यही मसला है ना कि इंसाफ मिलने में इतनी ज्यादा देर लग जाती है कि केस की अहमियत ही खत्म हो जाती है। लेकिन इस केस से ना लड़कियों ये सीख लो कि पिक्चर्स और वीडियोस लीक करना जुर्म है। अगर तुम्हारे साथ कोई ये कर रहा है तो साइबर क्राइम वालों के पास जाओ और जो तुम्हें ब्लैकमेलिंग कर रहा है उनको डंडे पड़वाओ, लेकिन खुद भी अकल का इस्तेमाल करो कि भाई हर किसी को अपनी प्राइवेट वीडियोस, पिक्चर्स, तस्वीरें नहीं देते। पर खैर तुम लोग बताओ इस, इन सारी सिचुएशन में तुम्हें कौन सी बात ज्यादा फ्रस्ट्रेटिंग लगती है? क्या तुम भी feroze khan के रिप्लाईज में खुशी से झूम रहे हो या फिर तुमने भी अपना सर पकड़ा हुआ है? मुझे नीचे कमेंट्स में बताओ। और आज के लिए बस इतना ही था, मैं मिलती हूँ तुमसे अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।